Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग पाइथन में एक डिफ़िकल्ट टॉपिक को कवर करेंगे। इस टॉपिक का नाम है Generators. हमने लास्ट वीडियो में आइटरेटर्स पढ़ा था। This is a related topic और इसको भी उतना ही कंफ्यूजिंग समझा जाता है आ, क्योंकि थोड़ा है भी। तो हम इस वीडियो में Generators को एंड टू एंड समझेंगे, ठीक है। हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि Generators का काम क्या है, उसके बाद हम Generators का सिंटेक्स देखेंगे, उसके बाद हम ये डिस्कस करेंगे कि एक नॉर्मल पाइथन फंक्शन और जनरेटर के बीच में क्या डिफरेंस होता है, और लास्ट में मैं आपको एक बहुत ही सिंपल सा प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखाऊंगा जो आपको बहुत काम आएगा जब आप Generators को यूज करोगे, ठीक है। So that's it for the introduction, let's start the video. So चलो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड लेट्स डिस्कस कि Generators क्या होते हैं पाइथन में। तो अगर आपको एक लाइन में समझाना हो तो एक सिंपल लाइन में जनरेटर का डेफिनेशन ये रहा। Python generators are a simple way of creating iterators. हमने पिछले वीडियो में आइटरेटर्स के बारे में पढ़ा और उनको बनाना भी सीखा। अब अगर आपको याद होगा कि अगर आपको एक सिंपल रेंज फंक्शन जैसा आइटरेटर बनाना है, उसके लिए भी आपको इतना कोड लिखना पड़ रहा था। आपको एक आइटरेबल के लिए क्लास बनानी पड़ी, आपको एक आइटरेटर के लिए क्लास बनानी पड़ी, आपको आइटरेबल में आइटर फंक्शन यूज करना पड़ा, आइटरेटर में आपको आइटर और नेक्स्ट दोनों को इंप्लीमेंट करना पड़ा। अब पाइथन को लगा कि ये थोड़ा सा क्लटर्ड है, थोड़ा सा ओल्ड स्कूल अप्रोच है, तो उन्होंने फिर एक नया सिंटेक्स बनाया जिसको वो जनरेटर बोलते हैं। तो सिंपल वर्ड्स में Generators क्या है कि वो आइटरेटर्स बनाने का सिंपल तरीका है, ठीक है। और आज के वीडियो में हम वही देखेंगे कि इतना बड़ा कोड लिखने के बदले कैसे हम एक छोटा सा फंक्शन लिखेंगे और वो फंक्शन आपको इस बड़े कोड जितना एग्जीक्यूशन एज इन आउटपुट दे पाएगा, ठीक है। हम ये भी सीखेंगे कि वो जो फंक्शन हम बनाएंगे जिसको हम जनरेटर बोल रहे हैं वो नॉर्मल फंक्शन से किस तरीके से अलग होगा, ठीक है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ सकता है कि आइटरेटर्स की जरूरत ही क्यों है, ठीक है। तो इसका मैंने डिटेल में जवाब दिया था लास्ट वीडियो में, बट मैं आपको फिर भी एक काइंड ऑफ रिविजन दे देता हूं। मान लो आपको एक से लेके एक लाख तक जितने भी आइटम्स हैं, जितने भी नंबर्स हैं, उनका स्क्वायर प्रिंट करना है लेट्स से, तो आप क्या करोगे? एक तरीका तो ये है कि आप एक लिस्ट बना लो और उस लिस्ट में आप लिखो x for x in range of एक लाख, और अब आप क्या करो, एक लूप चलाओ for i in L print I to the power two. ये कोड क्या करेगा, एक एक करके आपके सारे नंबर्स का स्क्वायर जनरेट कर देगा। And obviously it would take some time, तो मैंने एग्जीक्यूशन बंद कर दिया। बट इस पूरे अप्रोच में प्रॉब्लम क्या है कि आपको मेमोरी में एक लिस्ट रखनी पड़ रही है और इस लिस्ट में एक लाख आइटम्स हैं। तो अगर मैं आपको करके दिखाऊं कि ये कितना मेमोरी स्टोर करेगा, तो I will import the sys module, और सिस के अंदर एक फंक्शन होता है गेट साइज ऑफ, जिसके अंदर अगर मैं एल को पास करूं तो ओके, इसको फिर से स्टॉप करना पड़ेगा और इस लूप को हम अनकमेंट कर देते हैं ताकि ये एग्जीक्यूट ना हो। सी, इतना बाइट्स मेमोरी आप एलोकेट कर रहे हो। अब ऑब्वियसली ये तो एक लाख है, व्हाट इफ किसी ने मुझे बोला दस करोड़ तक ये करके दिखाओ, तब तो ये और भी बहुत बड़ा लिस्ट हो जाएगा और मेमोरी आपके पास लिमिटेड है। तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए हमें एक लिस्ट की जरूरत पड़ रही है, लेकिन हमें आइटम वन बाय वन ही चाहिए। तो इस ही प्रॉब्लम को सॉल्व करता है आइटरेटर। एक सिंपल आइटरेटर का एग्जाम्पल है रेंज, जहां पे मैं एक लाख तक नंबर्स ले रहा हूं, उसको एक्स में स्टोर कर रहा हूं, और अब मैं सिंपली बस सेम काम करूंगा, for I in X print I to the power two, और इस कोड को मैं जैसे ही रन करूंगा, फिर से काफी टाइम लेगा बिकॉज स्क्वायर करना है सबका, but you get the idea कि सेम आउटपुट आ रहा है। बट अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये मेमोरी कितना खाएगा। सो अगर मैं लिखूं sys dot get size of एक लाख, I am sorry, x, तो सिर्फ 48 बाइट्स ही खा रहा है। और अच्छी बात यह है कि आप इसको एक करोड़ भी कर दो तब भी ये साइज उतना ही रहेगा। क्यों? क्योंकि रेंज क्या कर रहा है, एक बार में मेमोरी के अंदर सिर्फ एक ही आइटम को उठा के ला रहा है, उसका स्क्वायर प्रिंट कर रहा है और फिर उसको हटा दे रहा है, फिर अगले को लेके आ रहा है, उसका स्क्वायर प्रिंट कर रहा है, हटा दे रहा है। और इस तरीके से आपको एक करोड़ हो या दस करोड़ हो, आपको मेमोरी में एक बार में सिर्फ एक ही आइटम को रखना है। तो फिर आप इनफाइनाइटली लार्ज नंबर्स के ऊपर भी काम कर सकते हो। That is why iterators are so important and that is why studying generator is important, because generator क्या है, आइटरेटर को क्रिएट करने का एक आसान तरीका। तो आई होप आपको थोड़ा वाई का, वाई का आंसर मिल गया। अब हम क्या करेंगे, एक सिंपल एग्जांपल देखेंगे पाइथन जनरेटर का, ठीक है। तो Python generator is nothing but a function जिसमें एक छोटा सा डिफरेंस होता है। Let me show you. So मैं एक छोटा सा फंक्शन बना रहा हूं, जेन डेमो बोल के। uh, इसको कुछ इनपुट नहीं चाहिए पड़ेगा, ये सिंपली इसके अंदर लिखा होगा yield. So yield is a keyword जो क्या करता है मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। बस ऐसे समझ लो कि जनरेटर के अंदर रिटर्न नहीं होता। जनरेटर इज अ फंक्शन जिसमें रिटर्न स्टेटमेंट नहीं होता, उल्टा यील्ड स्टेटमेंट होता है। एक नॉर्मल फंक्शन में रिटर्न स्टेटमेंट होता है, यहां पर यील्ड स्टेटमेंट होता है, ठीक है। दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है आपको थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। देखो मैंने यहां पे लिखा फर्स्ट स्टेटमेंट, फिर मैंने लिखा सेकंड स्टेटमेंट और लास्ट में मैंने लिखा थर्ड स्टेटमेंट, ठीक है। यही मेरा फंक्शन है बस। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं एक बार कॉल कर रहा हूं मेरे जनरेटर को और वहां से जो भी रिटर्न आ रहा है उसको मैं जेन बोल के एक वेरिएबल में स्टोर कर रहा हूं, ठीक है। और मैं आपको प्रिंट करके दिखाता हूं कि जेन क्या है। सी यहाँ पे लिखा है कि gen is a generator object. So होता क्या है कि जो आपका जनरेटर होता है वो एक फंक्शन है जो रिटर्न में आपको एक जनरेटर ऑब्जेक्ट देता है। अब इस जनरेटर ऑब्जेक्ट की खासियत क्या है कि आप इसके ऊपर नेक्स्ट फंक्शन चला के एक एक करके सारे के सारे यील्ड के आउटपुट्स को प्रिंट कर सकते हो। Let me show you. So अगर मैं पहली बार ये लिखूं नेक्स्ट जेन, तो प्रिंट होगा फर्स्ट स्टेटमेंट। अगर मैं इसको फिर से रन करूं तो अब प्रिंट होगा सेकंड स्टेटमेंट, और अब अगर मैं फिर से रन करूं तो अब होगा प्रिंट थर्ड स्टेटमेंट, और अगर मैं फिर से रन करूं तो अब आ जाएगा स्टॉप आइटरेशन एरर, बिकॉज हमारे पास सिर्फ तीन ही यील्ड स्टेटमेंट्स हैं। सो, समझने वाली बात यह है, सबसे पहला पॉइंट कि जनरेटर एक फंक्शन होता है, बट उसमें डिफरेंस क्या होता है कि नॉर्मल फंक्शंस में जहां पे रिटर्न स्टेटमेंट होता है, यहां पर यील्ड स्टेटमेंट होता है। अगली बात, जब आप कॉल करते हो अपने जनरेटर को तो वो आपको पलट के एक जनरेटर ऑब्जेक्ट देता है, और आप उस जनरेटर ऑब्जेक्ट के ऊपर नेक्स्ट नेक्स्ट चला के क्या कर सकते हो, आइटम्स को प्रिंट करते जा सकते हो, और हर आइटम क्या करेगा, आपके एक यील्ड स्टेटमेंट को प्रिंट करेगा, ठीक है। अब ये सेम काम आप लूप के थ्रू भी कर सकते थे, मतलब आप सीधे ये कोड भी लिख सकते थे for I in gen print I, और आपको सेम ही आउटपुट मिलता, ठीक है। तो आई होप आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा है कि जनरेटर कैसे काम कर रहा है। अब यू कैन सी ये कितना ईजी हो गया। अगर आपने लास्ट वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि ये पूरी चीज को इंप्लीमेंट करना पहले महाभारत था, क्योंकि आपको ये आइटर फंक्शन इंप्लीमेंट करना है, आपको ये नेक्स्ट फंक्शन इंप्लीमेंट करना है। अब आपको वो सब कुछ नहीं सोचना है, आपको सिंपली अपने यील्ड स्टेटमेंट्स देने हैं और वो आपका काम कर देंगे, ठीक है।
अब एक सवाल का जवाब खोजते हैं और वो ये है कि यील्ड और रिटर्न में क्या डिफरेंस है, क्योंकि इसी डिफरेंस में आपको समझ में आ जाएगा कि Generators काम कैसे करते हैं। So what I will do is I will go to this website Python Tutor and over there I'll just paste this code. I'll just paste this code and let me show you कि यहाँ पे क्या हो रहा है। चलो विजुअलाइज पे हमने क्लिक किया, देखो होगा क्या, जैसे ही पाइथन को ये फंक्शन दिखाई देगा वो जंप मार के लाइन नंबर वन से लाइन नंबर सेवन पे आ जाएगा। ठीक है, लाइन नंबर सेवन पे आप क्या करोगे, जनरेशन डेमो जो आपका जनरेटर है उसको आप कॉल करोगे। ठीक है, अब आप लूप स्टार्ट कर रहे हो लाइन नंबर नाइन पे। जैसे आपने लूप स्टार्ट किया जेन कॉल हो गया। एक चीज नोटिस करने वाली क्या है कि जब आपने ये स्टेटमेंट रन किया था लाइन नंबर सेवन, तो ये फंक्शन कॉल नहीं हुआ था। ये फंक्शन कॉल कब हुआ? जब आपने लूप चलाना स्टार्ट हुआ, जब आपने लूप चलाना स्टार्ट किया। ठीक है, ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि यहाँ पे फंक्शन कॉलिंग नहीं हो रहा है। जब आपके पास ये ऑब्जेक्ट आ जा रहा है और जब आप इस ऑब्जेक्ट के ऊपर नेक्स्ट को चला रहे हो तब आपका ये फंक्शन कॉल हो रहा है, उसके पहले ये कॉल नहीं हो रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि अगर आप ध्यान दो तो इस स्टेटमेंट से यहाँ पे कोई एग्जीक्यूशन हुआ नहीं है। आप बस इस स्टेटमेंट में क्या कर रहे हो कि एक जनरेटर ऑब्जेक्ट को इसमें स्टोर कर रहे हो और जब आप ये कोड रन कर रहे हो ना तब आप एक्चुअली इस फंक्शन को कॉल कर रहे हो। ये सबसे पहली बात है समझने की। ठीक है, अब देखना, पहली बार जब जेन डेमो कॉल हुआ, अब आप पहले यील्ड स्टेटमेंट में घुसे और देखो पहले यील्ड स्टेटमेंट का रिटर्न था फर्स्ट स्टेटमेंट जो जाकर के इस प्रिंट को मिलेगा और स्क्रीन पे प्रिंट हो जाएगा सी। आई का वैल्यू अभी क्या है, फर्स्ट स्टेटमेंट, और आप जैसी आई को प्रिंट करोगे यहाँ पे प्रिंट हो गया। ठीक है, अब आप लूप में दोबारा घूमोगे, दूसरी बार जब आप घूमे तो फिर से आपने जेन डेमो को कॉल किया। ठीक है, अब देखो खासियत क्या है यील्ड स्टेटमेंट की कि उसने पिछली बार जब फंक्शन को रन किया था तो उसने याद रखा कि मैंने पहला वाला यील्ड एग्जीक्यूट कर लिया है, तो अब वो पहला वाला यील्ड एग्जीक्यूट नहीं करेगा, वो दूसरे वाला यील्ड को एग्जीक्यूट करेगा। इसलिए देखो इस बार फंक्शन का रिटर्न क्या है, सेकंड स्टेटमेंट जो जाके आई को मिलेगा मेन प्रोग्राम में, और आप प्रिंट कर रहे हो सेकंड स्टेटमेंट को। अब लूप फिर से चला, अब आप फिर से फंक्शन को कॉल किए, अब फंक्शन को फिर से याद है कि लास्ट टाइम जब वो आए थे तो आपने सेकंड वाले यील्ड को चलाया था, तो इस बार वो ऑटोमेटिकली थर्ड वाले को चलाएगा। ठीक है, और थर्ड वाला जाके आई को मिलेगा और आप आई को प्रिंट कर दोगे। ठीक है, और इसी के साथ आपका कोड जब लास्ट में नन रिटर्न करेगा तो फिर खत्म हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखो स्टॉप आइटरेशन एरर आ गया। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये है कि जहाँ पे नॉर्मल फंक्शन एक बार रन करने के बाद सिंपली खत्म हो जाते हैं, मेमोरी से हट जाते हैं, generator is a special function जो क्या करता है कि वो <clears throat> टेम्पोरली पॉज कर जाता है और अपना जो स्टेट है, अपने जो वेरिएबल्स का वैल्यू है, वो याद रखता है। जब आप उसको दूसरी बार कॉल करते हो तो वो पिछले बार की चीजों को याद करके आगे काम करता है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि जनरेटर और एक नॉर्मल फंक्शन में क्या डिफरेंस है, तो एक नॉर्मल फंक्शन एक बार एग्जीक्यूट करके अपना काम खत्म करके मेमोरी से निकल जा रहा है, बट जनरेटर क्या कर रहा है, वो अपना काम पार्शियली कर रहा है, फिर मेमोरी से हट रहा है, बट जब हट रहा है तो वो याद रख रहा है कि मैंने लास्ट टाइम क्या किया था, मेरे वेरिएबल्स की क्या वैल्यू है। जब आप उसको दोबारा लोड कर रहे हो तो वो वहीं से काम स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। यही सबसे बड़ा डिफरेंस है यील्ड और रिटर्न के बीच में, ठीक है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो फिर आपको कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, थोड़ा सा और अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए एक और छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। इस एग्जाम्पल में हम क्या करेंगे, <clears throat> एक गिवन नंबर तक स्क्वायर प्रिंट करेंगे, ठीक है। सो देखो, हम एक फंक्शन बना रहे हैं स्क्वायर बोल के, इसको हम एक नंबर देंगे। अंदर का कोड बहुत सिंपल है, हम लिखेंगे for I in range of num, zero से लेके उस नम तक चलेगा या फिर आप वन से लेके उस नम तक चला सकते हो, आपके ऊपर है ये। और आप हर बार क्या करोगे, आप यील्ड करोगे i to the power two and that's your function. अब देखो, अगर मुझे चाहिए कि टेन तक मुझे चीजें प्रिंट करनी है तो मैं ये कोड लिखूंगा। और अब मैं क्या कर सकता हूँ, I can simply write next of gen, ये मुझे वन प्रिंट करके देगा। अगर मैं इसको फिर से रन करूं तो ये मुझे फोर प्रिंट करके देगा। अगर मैं इसको फिर से रन करूं तो ये मुझे नाइन प्रिंट करके देगा। अब खासियत क्या है कि इसी बीच में आप अचानक लूप चला दो like this for I in gen, और यहां पे आप लिख दो प्रिंट आई। तो देखो क्या हो रहा है, वहीं से कंटिन्यू हुआ लूप। ऐसा नहीं है कि लूप वन से स्टार्ट हुआ। सिंस आप जेन को कॉल एक ही बार किए थे, स्क्वायर को एक ही बार कॉल किए थे, इस जेन में ही सारा इंफॉर्मेशन है, तो उसने याद रखा कि आप तीन बार ऑलरेडी वन, टू और थ्री का स्क्वायर प्रिंट कर चुके हो, तो उसने फोर से ही प्रिंट करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो आई होप आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है कि ये पूरी चीज कैसे काम कर रही है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल था। अब एक काम करते हैं, रेंज फंक्शन जो हमने बनाया था, ये जो कोड था ये रेंज फंक्शन के लिए था, ठीक है ना। अब देखते हैं कि जनरेटर में ये कोड आप कैसे लिखोगे। ये देखो, जनरेटर में आपका कोड ये रहेगा। You have to simply write, एक फंक्शन आपको बनाना है, फंक्शन होगा मेरा रेंज। यहाँ पे आपको एक स्टार्टिंग नंबर मिलेगा और एक एंड नंबर मिलेगा, और आपको क्या करना है, एक लूप चलाना है for I in the range of start से एंड, और आपको सिंपली यील्ड करते जाना है जो भी वैल्यू आ रही है आई में, एंड दैट्स इट। अब अगर आपको लिखना है जेन इज इक्वल टू मेरा रेंज, लेट्स से मुझे चाहिए पंद्रह से छब्बीस तक। अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं सिंपली लिख सकता हूँ for I in gen print I, और ये रहे आपके नंबर्स। इसको भी आप थोड़ा और छोटा कर सकते हो, डायरेक्टली इस फंक्शन कॉल को यहाँ पे डाल दो। What this will do is आपको एडिशनल कुछ काम नहीं करना पड़ेगा। ये देखो, इसको रन किया, सेम आउटपुट है, ठीक है। सो यू कैन सी ये रहा मेरा कोड इस वीडियो में जनरेटर का, और यही सेम काम करवाने के लिए मैंने लास्ट वीडियो में ये कोड लिखा था। तो आई होप आपको समझ में आ रहा है कि Generators क्यों लाए गए पाइथन में, बिकॉज वो आइटरेटर्स बनाने को पीस ऑफ केक बना दे रहे हैं। Like it is so simple now कि आप झट से दो लाइंस में एक आइटरेटर बना सकते हो, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। अब एक लास्ट चीज, इसको भी और सिंपल करने का तरीका है generator expression. So I guess आपको लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के बारे में पता होगा। लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन क्या करता है, एक लाइन में लिस्ट बना के आपको देता है। मान लो मुझे एक से लेके सौ तक आ, जो नंबर्स हैं उनका स्क्वायर का लिस्ट चाहिए, तो मैं कैसे लिखूंगा, I would simply write I of two for I in range of एक से लेके एक सौ एक। ये रहा एल, आई एम सॉरी, यहाँ पे आ जाएगा एल, ठीक है। अब आपको ये सेम काम अगर जनरेटर के थ्रू करना है तो आपको कुछ नहीं करना है, you can call this, simply same code को कॉपी कर लो और यहाँ पे पेस्ट कर दो, और यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट के बदले स्मॉल ब्रैकेट लगा दो, and this is now a generator for I in gen print I, same output. So इसी को बोला जाता है जनरेटर एक्सप्रेशन। यहाँ पे क्या करना पड़ रहा है, आपको एक फंक्शन अलग से नहीं बनाना पड़ रहा है। यहाँ पे हमने एक अलग से फंक्शन बनाया था, यहाँ पे आपको एक फंक्शन नहीं बनाना पड़ रहा है, ये एक अनोनिमस फंक्शन है जो इस सिंटेक्स से क्रिएट हो गया। आप इसको डायरेक्टली भी यूज कर सकते हो अगर आपका लॉजिक बहुत सिंपल है, एक लाइन में लिखने वाला है, तो आप ये वाला सिंटेक्स भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यू कैन सी पाइथन कितना सिंप्लीफाई कर रहा है आपके लिए इस पूरे टास्क को, ठीक है। तो आई गेस यहाँ तक सबको समझ में आ गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
और अब मैं आपको दिखाता हूँ एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल जहाँ पे आपको जनरेटर जैसा एक फीचर बहुत काम आएगा। जैसे मैं पर्सनली डीप लर्निंग में बहुत काम करता हूँ और डीप लर्निंग में क्या होता है कि आपको कई बार इमेजेस के साथ काम करना पड़ता है, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके पास जो डेटा सेट होता है वो इतना बड़ा होता है कि आप उसको एक साथ मेमोरी में लोड नहीं कर सकते। मतलब 20 जीबी का डेटा सेट है, 30 जीबी का डेटा सेट है, क्योंकि इमेजेस हैं और हजारों इमेजेस हैं, तो 20 जीबी तक पहुँचना कोई बड़ी बात नहीं है। तो इस तरह के सिनेरियो में आपको क्या करना है कि सारे के सारे इमेजेस को नमपाई एरे में कन्वर्ट करके मेमोरी में रखना है। अब ये पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि आपके मेमोरी का साइज है 8 जीबी रैम का और आपके पास जो डेटा है वो है 20 जीबी का। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, आइटरेटर वाला कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हो एक जनरेटर बना के। देखो यहाँ पे मैंने क्या किया है, मेरे पास एक फोल्डर है जिसमें, अ, कुछ 4830 इमेजेस हैं, ठीक है। ये सैड बोल के एक फोल्डर है। अ, मुझे क्या करना है, इन सारे इमेजेस को one by one NumPy array में कन्वर्ट करना है, सो that मैं इसके ऊपर कोई मॉडल ट्रेन कर पाऊँ, ठीक है। ऑब्वियसली मैं आपको पूरा एग्जांपल नहीं समझा रहा, थोड़ा सा समझा रहा हूँ। देखो तो मैंने क्या किया, मैंने एक जनरेटर बनाया जिसको अगर आप एक फोल्डर पाथ दो, जैसे आप चाहो तो ये दे सकते हो या फिर आप चाहो तो कोई और भी दे सकते हो, ये एक दूसरा पाथ है, कोई भी पाथ दे दो। वो क्या करेगा, सबसे पहले उस फोल्डर में घुसेगा, उसकी सारी फाइल्स को उठाएगा और फिर एक एक करके हर फाइल को ओपन सीवी में रीड करेगा, नमपाई में कन्वर्ट करेगा और यील्ड कर देगा। अब देखो मैंने क्या किया, मैंने सिंपली इस फंक्शन को कॉल किया, अपने फोल्डर का पाथ बताया और जेन ऑब्जेक्ट में अब मेरे पास क्या है, एक जनरेटर है। अब मैं जैसे ही नेक्स्ट नेक्स्ट चलाऊँगा, देखो क्या होगा। मैंने जैसे ही नेक्स्ट पे चलाया, ये क्या है, ये मेरा जो फर्स्ट इमेज है ये उसको मैंने नमपाई एरे में कन्वर्ट कर दिया। अब अगर मैं फिर से लिखूं नेक्स्ट, ये क्या है, ये मेरे सेकंड इमेज का नमपाई एरे है। सिमिलरली अगर मैं फिर से लिखूं, ये मेरे फोर्थ, अ, इमेज का नमपाई एरे है। अब मैं एक एक करके इन नमपाई एरेस के ऊपर कुछ भी ऑपरेशन चला सकता हूं, मैं मॉडल ट्रेनिंग कर सकता हूं, मैं कुछ भी कर सकता हूं, ठीक है। But you can see the power behind this. आपके पास यहाँ पे 4000 फोटोज हैं, यहाँ पे 4 करोड़ फोटोज भी होती तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज मेमोरी में आप एक बार में सिर्फ एक ही इमेज को तो लोड कर रहे हो और उसके ऊपर फिर आपको जो भी ऑपरेशंस रन करने आप रन कर सकते हो। इनफैक्ट ये सेम चीज केरास ने इंप्लीमेंट कर रखी है। अगर आप सर्च करो केरास इमेज डेटा जनरेटर, उन्होंने भी एक बिल्कुल ऐसा ही फंक्शन बनाया है जो डेटा को वन बाय वन मेमोरी में लोड करता है, ठीक है। और ये बहुत यूज होता है, अगर आप डीप लर्निंग पढ़ोगे तो आप कनेक्ट कर पाओगे कि हाँ यार ये चीज हमने पढ़ी थी, ठीक है। तो ये हो गया एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल। अब जाते जाते वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ बेनिफिट्स बता देता हूँ जो जनरेटर्स यूज करने से होता है। सबसे पहला तो क्लियरली है ईज ऑफ इम्प्लीमेंटेशन। मतलब देख लो, आ, हमारा रेंज फंक्शन का कोड ये रहा, मैं इसको थोड़ा कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं नीचे ले जा पाऊँ। यहाँ पर देखना, जब मैंने रेंज फंक्शन को क्लासिक सिंटेक्स यूज करके बनाया था, क्लासेस वाला, तो इतना बड़ा कोड था, और ये मेरा कोड है जब मैंने जनरेटर करके सेम कोड को बनाया। You can see the difference, कितना इजी हो गया, ठीक है। Second, it is memory efficient, ये भी मैंने आपको दिखा रखा है। अगर आप एक लिस्ट बनाओ दस हजार आइटम्स का और एक जनरेटर बनाओ दस हजार आइटम्स का, you can see the difference. List इतना मेमोरी लेगा, जनरेटर सिर्फ इतना मेमोरी लेगा। अगर आप इसको और बढ़ा भी दो, लिस्ट को आप टेन टाइम्स कर दो, जनरेटर को भी टेन टाइम्स कर दो, तो लिस्ट जो मेमोरी ले रहा है वो टेन टाइम्स हो जाएगा, बट जनरेटर की मेमोरी अभी भी उतनी ही है। तो यू कैन सी कि मेमोरी भी कितना बचा रहा है। अगर आपको कभी भी इस तरह का एप्लीकेशन है कि आपको एक एक करके चीजों के ऊपर काम करना है, you should always use a generator and not a list, ठीक है। थर्ड, आप चाहो तो आप इनफाइनाइट स्ट्रीम्स के साथ काम कर सकते हो, मतलब जनरेटर आपको वो पावर दे रहा है। सोच के देखो, अगर आपको किसी ने बोल दिया भाई मुझे जितने भी इवन नंबर्स हैं दुनिया में वो सारे प्रिंट करके दो, अब आप सोचो ये कोड आप कैसे लिखोगे, क्योंकि आपके मेमोरी में एक रिस्ट्रिक्शन है, आप उससे बड़ा नंबर स्टोर नहीं कर सकते। लेकिन यूजिंग Generators आप ये सिंपल सा कोड लिखो जो क्या करेगा, एक बार में मेमोरी में सिर्फ एक ही नंबर को स्टोर करेगा और फिर इंक्रीमेंट करता जाएगा दो दो से। इस फंक्शन को यूज करके आप जितने भी पॉसिबल इनफाइनाइट नंबर्स हैं उनको आप प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप कभी इनफाइनाइट डेटा के साथ काम कर रहे हो तो आपको Generators यूज करने चाहिए। And the last benefit of using generator is कि आप उनको चेन कर सकते हो, दो Generators या तीन Generators को साथ में मिला के काम कर सकते हो, ठीक है। आपको करना कुछ नहीं है, जैसे यहां पर एक एग्जांपल देखो, हमारे को क्या करना है कि हमें एक गिवन नंबर तक फिबोनाची सीरीज को पकड़ना है और जितने भी टर्म्स हैं उनका स्क्वायर करना है और उनको जोड़ना है। मान लो हमारे को ये ऑपरेशन दिया गया, तो यू कैन सी मैंने यहाँ पे क्या किया है, दो अलग Generators बनाए हैं, एक जो मुझे गिवन नंबर तक फिबोनाची जनरेट करके देगा और दूसरा उन नंबर्स को जो स्क्वायर कर देगा। अब यू कैन सी पहले मैंने फिबोनाची नंबर को कॉल किया और दस तक जितने भी टर्म्स थे वो जनरेट किए और फिर इन नंबर्स को मैंने भेज दिया स्क्वायर में, जिसने क्या किया उन सबका स्क्वायर कर दिया और फाइनली मैंने उसके ऊपर सम चला दिया और ये रहा मेरा आउटपुट। तो आप क्या कर सकते हो, Generators को आपस में लॉजिकली कनेक्ट करके कॉम्प्लेक्स टास्क अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको ये पूरी चीज समझ में आई। आ, ये नोटबुक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, आपका काम है एक बार इसको रन करा के देख लो। प्लीज मेक श्योर ये कॉन्सेप्ट आपको आता है, because this is such a powerful concept जिसको सीखने के बाद आप बहुत ही कॉन्फिडेंट फील करोगे बड़े डेटा के साथ काम करने में।
So that was the video guys. I hope मैं आपको समझा पाया कि जनरेटर क्या होता है और उसको कैसे यूज़ करना है, ठीक है। अब एक दो और डिफिकल्ट टॉपिक्स बचे हैं पाइथन में, जैसे कि डेकोरेटर्स क्या होता है वो हम लोग देखेंगे आगे के वीडियोस में। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please subscribe. Okay, so that's it from my side. Thanks for watching, bye.